बुकारों के चास्थाना शेत्र के चीरा चास इस्तितवास्तु विहार फेज चार के बंद आवास में चोरों ने चोरी की बारदात को अंजाम दिया है ग्रेह स्वामी अयोध्या शर्मा अपने परिवार के साथ इलाज कराने दिल्ली गय हुए थे और उनका मकान लगभग दो महीनों से बंद पड़ा हुआ था और आज जब मंगलवार को वह दिल्ली से अपने घर वापस लोटे तो देखा कि घर में किसी ने चोरी की घटना को अंजाम दिया है तुरंत चास थाना पुलिस को सूचना दे जिसके बाद पुलिस वहाँ पहुची और चोरी की बारदात का जायजा लिया पुलिस ने बताया कि अज्यात चोरों ने घर के पीछे की खिड़की का ग्रिल तोड़ कर घर के अंदर दाखिल हुए और चोरी की घटना को अंजाम दिया वहीं ग्रिह स्वामी आयोध्या शर्मा ने बताया कि लगबग एक लाख असी हजार की चोरी हुई है जिसने कुछ गहने है और कुछ कैश भी है आपको बता दे कि ग्रिह स्वामी बीएसल से रेटायर है जो एसेमेस में कारे रत है पुलिस मामले की जान शुरू कर दी है माथा जी को कंप्लेंड कियें वह आकर देखें सब समान पिखरा हुआ गाइब है कितने के संपति आपकी लगबग चोरी हुई होगी वह एक लाख असी हजार के लाग स्वास में नगत कितना था उचाली से जार बाकि और नामेंट्स को एकर रहा है कितने दिन तक थे आप लोग दिली में मतलो इलाज के दौरा आज आए हैं अभी का प्रोल्म उता रहा है ज़िए सब्सक्राइब है अज़िए सब्सक्राइब है किस भीवाग में थे बाहर दिली में जब आज घर वापस आए तो देखे कि घर का पिछला हिस्सा खिड़के का गरीद तोड़ा हुआ था उसी के माधियम से कुछ अग्याद्चोर त्वारा उनके घर में छोड़ी की घटना को पताई गई है जिसके गांसपतार के लिए हमें घटना सब्सक्राइए अज़िए जब आज़के लोगों से और घर के माधिया घर का सब्सक्राइए उनके बताया कि एक टीवी और कुछ ख्यरे दू समान चोड़ी कर ले गई है इस क्या लगता है सर कि चोड़ी का बार्दा दिनों बढ़ती जा रही है ऐसा नहीं आग्या इनका आपके सेक्रिटी अगर आप इस चैनल पर नए है तो हमारे चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आने वाली देश-विदेश की खबरें आपको मिलती रहें स्वदेश वानी